साथियों नमस्कार, मैं dilip sain एक बार फिर आप सभी का informative_classes में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे PTET 2022 2 ईयर कोर्स की साइंस की कट ऑफ को लेकर के। बहुत से विद्यार्थियों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर साइंस की कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है। साइंस की कट ऑफ को लेकर के इस वीडियो में हम बात करेंगे। कैटेगरी वाइज मैं आपको यहाँ पर कट ऑफ बताने वाला हूँ। जिन स्टूडेंट्स का मेरे पास में कॉल आया है और उन्होंने मेरे को बताया है कि सर हमारे को इतने नंबर पे कॉलेज मिल चुकी है, उसके आधार पे बताने वाला हूँ। और आपको ये भी बताने वाला हूँ कि जो आपकी अभी एक लिस्ट और आएगी, हो सकता है आपकी काउंसलिंग दोबारा से शुरू हो या फिर आपकी एक वेटिंग लिस्ट और निकाली जाए। इसमें आपको बता दूं कितने नंबर तक आपकी जो कट ऑफ है वो नीचे आ सकती है। तो अब प्लीज़ आप वीडियो को पूरा कंप्लीटली देखें और चैनल पर यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही आपकी सेकंड काउंसलिंग चालू होगी या फिर आपकी वेटिंग लिस्ट की डेट आएगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले इसी चैनल पर मिलने वाला है। तो चलिए हम वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर आर्ट्स की कट ऑफ मैंने पिछले वीडियो में बता दी है, अगर आपने नहीं देखी है तो आप वीडियो में जाकर के देख सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास में हम बात करें सबसे पहले ओबीसी की, जिन स्टूडेंट्स का मेरे पास में कॉल आया है उन्हीं की बात करने वाला हूँ। ओबीसी कैटेगरी की एक स्टूडेंट्स का फ़ोन आया है और वो है गर्ल्स। गर्ल्स में हम बात करें तो ओबीसी की जो कट ऑफ है वो उनको तीन सौ, सॉरी, तीन सौ चौबीस नंबर पे कॉलेज उनको मिली है जालोर में, ठीक है। और उन्होंने फिलहाल सेकंड लिस्ट में उनको मिल चुकी थी, थर्ड लिस्ट में 324 वाले को। अभी थर्ड लिस्ट और आई है तो थर्ड लिस्ट में एक स्टूडेंट है उसको मिला है 325 नंबर पे, ठीक है। यानी हो सकता है बाद में भी मिल सकती है क्योंकि किसी कॉलेज में ज़्यादा आवेदन आए होंगे तो उसको 325 पे मिली है। एक ओबीसी का स्टूडेंट जिसको कॉलेज मिली है 366 नंबर पे, 366 नंबर साइंस में उसको कॉलेज मिल चुकी है। अगर इन नंबरों से कम नंबरों पर आपको कॉलेज मिली है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं ताकि सभी स्टूडेंट्स हैं वो कट ऑफ का अंदाज़ा लगा सके। अब हम यहाँ पर बात करते हैं साइंस की एस सी एस टी की। एस सी एस टी का एक स्टूडेंट्स है, आप एस टी का है तो आप एस सी एस टी दोनों से उसे एक साथ लगा के देख सकते हैं, यानी एक साथ उनके कट ऑफ ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा। तो इनका एक स्टूडेंट्स का है जिसको 362 नंबर पे कॉलेज मिल चुकी है और वो कॉलेज मिली है उसको डूंगरपुर में, ठीक है। 362 नंबर पे डूंगरपुर में कॉलेज मिल चुकी है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे आपके एस सी एस टी होगी तो 362 के आसपास वाले स्टूडेंट्स हैं सभी को कॉलेज मिल जाएगी एस सी एस टी के जो आसपास है 362 में। इसके बाद में जनरल की बात करें, जनरल की बात करें तो जनरल के अंदर साइंस के अंदर का जो कॉलेज मिली है वो मेरे पास में अभी तक तीन सौ सत्तानवे और एक स्टूडेंट्स का कॉल आया है तीन सौ चौरासी पर, ठीक है। अब इन दोनों स्टूडेंट्स ने मेरे को कॉल करके बताया कि उनको कॉलेज मिल चुकी है। तो आप लोग अगर आपको साइंस में जनरल से हो और आपको तीन सौ चौरासी नंबर से कम पर कॉलेज मिली है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए ताकि स्टूडेंट्स के कट ऑफ का अंदाज़ा लगाया जा सके। अगर अभी आपकी चौथी लिस्ट निकाली जाती है तो चौथी लिस्ट के अंदर आप मान सकते हो तीन से चार नंबर आपकी कट ऑफ है वो नीचे जा सकती है, क्योंकि अभी बहुत से स्टूडेंट्स हैं वो पूरी रिपोर्टिंग प्रक्रिया कंप्लीट नहीं करेंगे क्योंकि कॉलेज बहुत दूर लोगों को मिल रहे हैं और अभी तक आपका अपवर्ड का लिंक भी जारी नहीं किया गया है। तो साथियों, आप लोग पीटीटी से जुड़ी हुई पल पल की अपडेट जानना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।